एक तरफ ये कहते हैं कि छोटा बच्छा भगवान के समान होता है और वो प्यासा बच्छा इसका मठका छू लेता है तो इसके अंदर जाते बादी आतंक बादी जाग जाता है और ये पीड़ पीड़ पर के इंद्र मेगवाल को मार देखता है मैं आज आप लोगों से आखरी बात करने आया हूँ अंतिम बात करने आया हूँ इसके बात करने की हमारी हिम्मत और तुम्हारी हिम्मत नहीं बचेगी वो ये है कि ये मान सम्मान की अंतिम लड़ाई मान कर मैं आवहान करना चाहता हूँ कि जालोर की धर्ती पर एक करोड बहुजन समाज के लोगों को पहुचना चाहिए बाबा साब के नाम पर बुद्ध के नाम पर तमाम संतों गुरुओं के नाम पर आपने लाखो संगठन बना रखे हैं मैं जादा नहीं कह रहा हूँ उन संगठनों का राश्टी अद्यक्ष मुखिया सुप्रीमों ही अगर गारी उठाकर के जालोर की तरफ चरदे तो ये सामंती जालोर छोड़ करके भाग जाएंगे लेकिन हम इतने बुझदिल हो गए हैं इतने मर गए हैं इतने डरपाउक हो गए हैं कि सत्त के साथ खड़े होने में हमको डल लगने लगा है याद रखना ये शंविधान देश में लागू है तब तुम इतने बुझदिल हो अगर हिंदू राष्ट हो गया तो तुमारी क्या दसा होगी ये आपकी पीड़ी आने बाली बताएंगे इसलिए आज में बहुत दो भिक्षू देश भारत के सभी समता मूलक समाज की इस् जगदेव प्रसाद को मानने वाले लोगों से राम सरू बर्मा को मानने वाले लोगों से तमाम ललेशी यादव को मानने वाले लोगों से आभान करता हूं कि आप अपनी कार उठाएं ट्रेन को कराएं हवाई जाद से आएं जालोर पहुंचें अगर आप नहीं पहुंचत के सभी जिन्दा लोगों से अपील करना चाहता हूं कि लाखों की संख्या में जाल और पहुचिए हर्याडा के लाखों लोगों से मैं अपील करना चाहता हूं कि लाखों की संख्या में जाल और पहुचिए राजस्थान की सरकार को हिला दीजिए इस गहलात गहलोत की सरकार क करना चाहता हूं कि आप भी जालो और पहुचिए पंजाब के लाखों लोगों से मैं आभान करना चाहता हूं आप भी पहुचिए और उत्तर प्रदेश के लाखों लोगों से मैं आभान करना चाहता हूं उस बच्चे को नयाय दिलाने के लिए जाती बाद के खिलाप लड़ याद रखना यही सामंती तुम्हारे घर में खुष करके तुमहें मारेंगे इसके पहले जाग जाओ भोष में आओ और चलो जालो राजस्तान मैं श्वायम 18 तारी को जालोर पुह रहा हूं और जब तक बच्चे नहीं मिल जाता जब तक बच्चे को नहीं मिल जाता मैं जालोर की धर्ती को नहीं छोड़ूंगा यह मेरा आभान है तमाम मेरे योधा जालोर की धर्ती पर जा रहे हैं अगर उन सामंतियों ने हमारे उत्तर पिदेश के पंजाब के हर्याणा के गुजरात के लड़ने वाले योदाओं को अकेला घिर लिया तो उनकी हत्या वो कर सकते हैं सरकारे पुलिस के माध्यम से उनको घरवा करके हत्याइं करा सकती है लाठी चलवा सकती है किसलिए कम से कम एक करोड की संख्या में जालो और पहुँचिये आर पार की लड़ाई अब लड़नी होगी आज लड़ लोगे तो सस्ते में निपट जाओगे नहीं तो लाखों लोगों को जान गवानी पड़ेगी तब भी आप मुक्त नहीं हो पाओगे गुलामी से याद रखना संबिदान है भारत में डरने की जरूवत नहीं है इन सामंतियों को सबक शिखाना है इनके अंदर जो कीड़ा जातिवाद का बैठा है उसको मिटाना है बहुत लोग भाषण देते हैं कि मैं बाबा साब के सपनों का भारत बनाऊगा आओ दम है जिगरा है तो महाँ पहुंचने का नड़े लिया है मैं भी पहुंच रहा हूँ आओ हम सब मिलकर धरना पर बैठेंगे भूंकरताल करेंगे और चाए कुछ भी हो जाए उसे जेलने की जिम्मेदारी लेते हैं और कश्ट उठाएंगे लेकिन इंद्र मेगबाल को नयाय दिलाएंगे यह बच्चा है नौ साल का बच्चा है आपकी आँखों में आशू नहीं आए आपको कश्ट नहीं हुआ आपके बच्चे के साथ ऐसा होता तो क्या करते खून जो तुमारा ठंडा हो गया है उसे जगाओ तुम कोई छोटे लोग नहीं हो इस देश भारत के पुराने राजा मा तुमारे पुर्खों ने भारत बनाया है तुमारे पुर्खों ने भारत को सीज पर पहुंचाया विश्व गुरू का दर्जा दिलाया है तुम उनकी संतान हो तुम कोई छोटे लोग नहीं हो अच्छूत लोग नहीं हो यह जालिम लोग तो मैं इस तरह से मारेगे बरदा है क्रोध है चिंता है दुख है कस्ट है उस परिबार को मारा गया कोई कहने बाला नहीं है आओ अगर आज आपने अपने घर से कदम नहीं निकाला तो मैं यह जान जाओंगा कि आपने गुलामी सुईकार कर ली है और अब आपको आजाद होने के जरूरत नहीं है चलो हम जालोर चलते हैं इंद्र कुमार मेगवाल को नियाए दिलाएंगे और जब तक उसे नियाए नहीं मिल जाता हम जालोर में ही डेरा डालेंगे करोडों लोग पहुँचिए वहां अरे सौ करोड लोग हो तुम भही भारत में सौ करोड और एक करोड लोग जालों नहीं चापा रहे इससे ज़्यादा बुजदली और क्या हो सकती है आओ हम जालोर चलते हैं सरकार से लडेंगे सामंतियों से लडेंगे यह अंतिम लडाई होगी फिर कोई कभी जातबादी आतंक बादी इस तरह से नफरत करके मूच वाले को नहीं मारेगा पानी चुने वाले को नहीं मारेगा नीच्छा आपको नहीं कहेगा अपने आपको सृरिष्ट नहीं कहेगा हमें सत्था परिवर्तन की लडाई बहुत लड़ली अब बिवर्स्ता परिवतन की भी लड़ाई लड़नी पड़ेगी आओ अगर हम लोग मारे भी गए तो आने बाली पुस्त रहाद रखेंगी कि हम मारे गए जो घर में बैठके मारे जा रहे हैं बीमार होके मारे जा रहे कोई जानता भी नहीं है आओ अपने अंदर बैठे भगजा सिंग को जगाओ बाबा साथ को जजबे को जगाओ और जालोर के बच्चे को नियाओ दिलाओ मैं चाहता हूँ सब लोग सभी राज्यों से लाखो लाखो की संक्या में जालोर पहुँचें और सरकार से सामंतियों से लड़कर उस बच्चे को नियाओ दिलाएं मैं स्वैम अपनी टीम के साथ जालो और पहुँच रहा हूँ बहुत-बहुत धन्यवाद बहुत-बहुत सादुबाद किरांतिकारी नमो गुद्धाय जैभीम जैश्रंबिधान जैभाद अगर आप चाहते हैं गरीब हरबंचीत इंसान के वाज आप तक पहुचे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन का पटन दोबारा ना बोलें देखते रहे बहुत-बहुत नलतनी उज़ए